डियर स्टुडेंट्स, टूडे वी विल रीट चैप्टर नंबर टैन, मोटी छलो, अल आफ यू, टेक यूर पंजाबी बुक, पेज नंबर फोटी सेवन, एस साइड, लेफ्ट साइड तुसी आज़दी डेट पानी है, और राइट साइड लिखलो, रीड इट, इस चैप्टर नो तुसी रीड करने है, चंगी तरह, ठीके, इस पाठ दे विच लेखक ने, दस्याए कि फास्ट फूर्ड ते तलियां चीजां जड़ी है, वो सेहत ल वी विल रीट, वर्ड मीनिंग, देखो, पेज नंबर फॉर्टी एट, ओखे शब्दा दे अर्थ, सब तो पहला, आसी यहना नो समझांगे, तांकी पाठ पढ़न वेरे तो आनो मुश्कल ना आवे, ठीके, फर्स्ट वर्ड है, खुद, इट मीन्स आप, खुद, आप, उ बिलकुल ना वर्ड ना, कम ओन, पेज नंबर फॉर्टी सेवन, हुन तुसी मेरे नाल नाल इस चैप्टर नू रीड करने, ठीके, छलो दा ना शालिनी है, इस चैप्टर दा ना ही मोटी छलो है, एक कुडी दा नाम छलो है, ठीके, छलो दा ना शालिनी है, पर सारे इस चलो चलो कहके बुलाउं दे हन शरार्ती बच्चे ता उस नू मोटी चलो मोटी चलो कहके बुलाउं दे हन इह किसे दा गुसा नहीं कर दी असल विच इह है ही बहुत मोटी हाले इह दूसरी जमात विच ही पढ़ दी है उस दे कारदे उस दे मुटापे तो दुखी हन एक खुद भी दुखी है पर चलो दे मुटापे दा कारण है उस दा तलिया फलिया चीजा खाना फास फूड खाने टौफिया चौकलेटा बबल गमा खानिया कोको कोला माजा दीता ओहो बहुत शुकीन है कारव वाड़ दी मगरों है पहला दो तिन फूटिया अंदर सुट दी है असी हुने मीनिंग पढ़या सीगा अंदर सुट दी है इट मीन्स पीन दी है एक दिन चलो दी मम्मी ने केहा चलो आज तो तेरा खाना पीना बांद तेरे सारे फास्ट फूड बांद तेनू कोल डिंक बिल्कुल नहीं दित्ती जावेगी डॉक्टर साहेप कहन देहन कि जे चलो नू पतली देखना है ता एहे चीजा चड़निया पैन गिया मम्मी कोलो पीजा, बर्गर, नूडल्स, डोसे ना खान दा बारे सुनके चलो उदास हो गई उदास मेंज निराश हो गई उसनू ता एहे चीजां सुआद ही बहुत लग दिया हन पला ओहो एनना नो खाना टर्न योर पेज बिटा किवे चड़ सक दी है प्रन्तू जदो उसने अपने पतले होन बारे सोचया ता ओहो जाके मम्मी नू बोली मम्मी तुसी ठीक आख दे हो मैं आज तो एहे सारे फास फूड नहीं खावांगी मैं कोल्ड रिंक नहीं पिवांगी मैं चौकलेट टॉफियां बबल गम्मा नहीं खावांगी पर मैंनू दस्सो मैं पतली हो जावांगी बिल्कुल तू पतली हो जावेंगी मैं तेनू सेर क्राउन भी लेके चल्लिया करांगी उस दिन तो चल्लो ने एन चीजानों खाना ता दूर हाथ भी नहीं लाया मतलए बिल्कुल वि यूज नहीं किता आज जो हो एक चोस्त दुरुस्त बच्ची बन गई सी दिखो एग लड़की है बड़ी मोटी है उसनों सारे मोटी मोटी कहके बुलांदेहन वो किसी दा गुस्ता नहीं कर दी क्योंकि वो बहुत मोटी है हाले वो दूसरी जमात विच पढ़ दी है वो अपने मोटापे तो बड़ी दुखी है उसने मोटापे दा कारण है तलियां चीजां खाना फास्ट फूड खाने ठीके कोल्ड रिंक्स दी बड़ी शुकीन है कारों मगरों आउं दी है पहला दो तिन जड़ी फ्रूट यह है वो पीन दी है एक दिन चलो दी मम्मी ने कहा चलो आज तो तेरा खाना पीना बांध तेरे सारे फास्ट फूड बांध तेन्नों कोल्ड रिंक बिल्कुल नहीं दित्ती जाएगी डॉक्टर साहिब ने कहा जे तेन्नों पतली देखना है ते सारियां चीजां चड़नियां पैन गिया मम्मी को लो फास्ट फूड ना खान दा सुनके चलो उदास हो गई उसनों ते चीजां बढ़ियां सुआद लाग दियां सन प्रंतु जदो चलो ने पतली होंदा सोचिया तो ओ कैन लगी मम्मी तो उसी ठीक आख दे हो मैं आज तो फास्ट फूड नहीं खावांगी पर मैंनों दसो मैं पतली हो जावांगी उसने मम्मी ने के आत इनमें रोज सेर क्राउन लेके चलिया करांगी ते तो पतली हो जाएंगी चलो ने उस तो बाद एना चीजां नों फास्ट फूड खाने जड़े सी यो बांद कार दिते चीजां नों हाथ नहीं लाया फून चलो जूस त चलाग बच्ची बान गई है इस जड़ी लेक है ये जड़ी स्टोरी तुसी पड़ी है एने तो तुसी की सिhr bru ये इस तो सानू ए समझ आंदी है इस कहानी पढ़के सानू ए समझ आई है कि मोटापपा जड़ा है वो इक तरांदी बीमारी है ठीके फास्ट फूड कोल्ड रिंग जड़ी है वो मोटापपा पैदा कर दिया हन बच्चयानू टॉफिया बबल गम चॉकलेट आदी नहीं खाने चाहिए क्योंकि यह दना नाल दांद खराब हुन दे हन एक पतला बच्चा सबनू सोना लग दे मोटापपा जड़ा है वो इक बीम हमारी है हुन तुसी इस चैप्टर नों आप वी रीड करने है आदे समझने है चंगी तेरा ओके स्टुडेंट्स